Hello friends, I am Anmol. Friends, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Madhya pradesh patwari का पास्ट ईयर पेपर। अगर आप Madhya pradesh patwari की तैयारी कर रहे हैं या पटवारी बनना चाहते हैं तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें हम पास्ट ईयर पेपर देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे, कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको सॉल्व पास्ट ईयर पेपर है, आपको सॉल्व नहीं करना है, यहाँ पर आपको आंसर भी देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि ये जो पेपर है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में आता है और कितने इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आपको यहाँ पर हर एक अपडेट दी जाती है। तो हम स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला भारत का पहला राज्य था। तो ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन फर्स्ट है तमिलनाडु, सेकंड है असम, थर्ड है गुजरात, फोर्थ है मध्य प्रदेश। तो इसका राइट आंसर की बात करें तो आपको सही का टिक लगा दिख रहा होगा, यानी कि असम, ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है उसमें राइट का टिक लगा हुआ है और आपको वो ग्रीन कलर यानी हरे रंग का दिख रहा होगा, और जो रॉन्ग है वो रेड कलर में यहाँ पर दिख रहे हैं। तो आपको इस तरह से भी आप जल्दी से देख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन पर हम चलते हैं कि काष्ठ विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्था कहाँ स्थित है? बेंगलोर, जबलपुर, भोपाल, सतना। तो इसका राइट आंसर है बेंगलोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कौन सी संस्था एक लोकप्रिय विज्ञान मासिक साइंस रिपोर्टर, रिपोर्टर का प्रकाशन करती है? ऑप्शन है आपके सामने A N R D C, option B N I S C A I R, next है नेहरू केंद्र, नेक्स्ट है I S W A. तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भोपाल के सबसे निकट बहती है? तो इसका राइट आंसर, सॉरी ऑप्शन की अगर हम बात करें तो नर्मदा, बेतवा, ताप्ती, पार्वती। तो इसका राइट आंसर है आपका बेतवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष खालिस्तान को मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके सामने ए 29 अगस्त, बी 25 अगस्त, 21 अगस्त, 30 अगस्त। तो इसका राइट आंसर है 29 अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें, एक राज्य का राज्यपाल एक खालिस्तान होता है। संवैधानिक प्रमुख, वास्तविक प्रमुख, अनुवांशिक प्रमुख, संसदीय प्रमुख। तो इसमें राइट आंसर है आपका संवैधानिक प्रमुख, ऑप्शन फर्स्ट।
नेक्स्ट है, वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखपाल परीक्षक यानी सीएजी कौन है? ऑप्शन आपके सामने है राजीव महर्षि, शशि कांत शर्मा, विनोद राय, बी एन कौल। तो इसमें राइट आंसर आपका राजीव महर्षि। तो जब का ये पेपर है उस टाइम का ये क्वेश्चन है। इसके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले ओडीआई क्रिकेट का कप्तान कौन था? ऑप्शन है आपके सामने मंसूर अली खान पटौदी, कपिल देव, अजीत वाडेकर, इसके बाद है आपका बिशन सिंह बेदी। तो इसका राइट आंसर है आपका option C Ajit Wadekar. Next question है, स्माइलिंग बुद्धा के नाम से किसे जाना जाता है? बोध गया में बुद्ध की मूर्ति, भारत के पहले सफल परमाणु बम परीक्षण के लिए कोड नाम है, भारतीय नौसेना में शामिल एक जहाज, विस्थापित बौद्ध भिक्षु के लिए तैयार बस्तियां। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन सेकंड है, भारत के पहले सफल परमाणु बम परीक्षण के नाम के लिए कोड का एक नाम है स्माइलिंग बुद्धा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? तो राइट आंसर है 24। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप देख पा रहे हो ये क्वेश्चन का लेवल। हमारे देश में आयोजित उस कार्यक्रम का नाम क्या है जिसका लक्ष्य प्राथमिक विद्यालयों में न्यूनतम आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध कराना है? ऑप्शन ए आपका है operation blood board, sorry operation black board है वो, ठीक है। सर्व शिक्षा अभियान, ऑपरेशन चौक और डस्टर, सभी के लिए शिक्षा। तो इसका राइट आंसर है आपका option first operation black board. Next question है, विक्टोरिया मेमोरियल आप किस शहर में पाएंगे? तो ऑप्शन है आपके सामने कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, इंदौर। तो इसका राइट आंसर है कोलकाता। नेक्स्ट है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में साक्षरता की दर सबसे ज्यादा है? इंदौर, भोपाल, जबलपुर, बालाघाट। तो इसका राइट आंसर है आपका जबलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंध्य श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी खालिस्तान है। ऑप्शन है आपके सामने ए मिकाई श्रेणी, सद्भावना शिखर, इसे आप कहते हैं गुड़बिल चोटी, बैल चोटी और है कास्केड श्रेणी। तो इसका राइट आंसर है आपका गुडबिल चोटी। नेक्स्ट है, कौन सी नदी रीवा में पूर्वा झरने की निर्माण करती है? तो इसमें तसम, विपुल, चचई, पार्वती। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए नेक्स्ट है, सड़क मार्ग, राजमार्ग और बंदरगाहों लिए के भारत का कौन सा मंत्री है? यानी कि सड़क मार्ग, राजमार्ग और बंदरगाहों के लिए भारत का कौन सा मंत्री है? तो पीयूष गोयल, सुरेश प्रभु, राधा मोहन सिंह, नितिन गडकरी। तो इसमें है ऑप्शन फोर। सोनगिरी खालिस्तान का तीर्थ स्थान है, जैन, मुसलमानों, बौद्ध या सिख? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जैन। नेक्स्ट है, सिंधी और बेतवा नदियों के बीच स्थित है, रायसेन, विदिशा, अशोकनगर, भोपाल। तो इसका राइट आंसर है अशोकनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयगिरी और खंडगिरी गुफाएं कहाँ स्थित हैं? कर्नाटक, उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। तो इसका राइट आंसर है उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका राइट आंसर, सॉरी ऑप्शन आपके सामने रविशंकर शुक्ल, संजय जगदले, अनुपुर कुमार, जयंत मलैया। तो इसका राइट आंसर है रविशंकर शुक्ल। रॉन्ग लिखा हुआ है वो शुक्ला है, ठीक है, तो रविशंकर शुक्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यदि 1 अप्रैल उन्नीस को बुधवार था तो 25 दिसंबर उन्नीस को कौन सा दिन पड़ता है? तो फ्रेंड्स मैं आपको राइट आंसर बताती चल रही हूँ, क्योंकि अगर हम ऑप्शन भी पढ़ेंगे तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो आपका राइट आंसर है शुक्रवार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके मैथ के हैं, जो कि आप देख पा रहे होंगे, आपको क्लियर दिख रहे हैं, तो आपको मैथ का देख लेना है। बहुत सिंपली यहाँ पर क्वेश्चन दिए हुए मैथ के, जैसे कि समीकरण दो एक्स प्लस तीन बाय बराबर आठ है और पाँच एक्स प्लस चार बाय बराबर तेरह में एक्स और बाय के हल हैं। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है एक्स बराबर एक बाय बराबर दो। एक बहुभुज जिसकी आठ भुजाएं हैं खालिस्तान कहलाता है, तो इसका राइट आंसर है अष्टभुज। नेक्स्ट, सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जिससे 1575 को गुणा किया जाना चाहिए ताकि गुणनफल एक पूर्ण वर्ग हो। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड यानी कि सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि 8075 को दो अंकीय संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिखा जाता है तो इन संख्याओं का योगफल है। यहाँ पे राइट आंसर है 180। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबुल एक अबुल एक सौ पृष्ठों वाली पुस्तक के 25 पृष्ठ पढ़ता है। अकबर ने इसकी पुस्तक का दो बटा पाँच पढ़ा है। निम्न कथनों में से कौन सा एक कथन सत्य नहीं है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, अब्दुल ने अकबर से आधा पढ़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो की घात दस बटे दो का घात क्या घात दो पट दो की घात दस का आधा है? तो इसका राइट आंसर है दो की घात नौ।
यदि एक आयत का विकर्ण पैंसठ सेंटीमीटर है और एक भुजा तिरसठ सेंटीमीटर लंबी है तो दूसरी भुजा की लंबाई क्या है? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन थर्ड सोलह। आपको औसत निकालना है सत्रह, इक्कीस, सत्ताईस, अठारह, सत्रह का। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर यानी बीस। नीचे आपको एक समीकरण दिया गया है, इसका मूल्यांकन करना है। अंडर रूल में है छह सौ पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस बराबर में एक्स बटे अंडर रूल फाइव यानी कि पाँच। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट यानी पाँच। तो आप देख पा रहे हो गणित के बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इससे ज़्यादा सरल प्रश्न आपको मुश्किल है कहीं देखने को मिले। बहुत सरल क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछे जा रहे हैं। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। तो आप देख पा रहे होंगे धनात्मक पूर्णांक एक्स बाय एक्स बाय और जेड, एक्स इंटू बाय बराबर चौदह, बाय इंटू जेड बराबर दस है और जेड इंटू एक्स बराबर पैंतीस को संतुष्ट करते हैं। तो x plus y plus z का मान क्या है? तो इसका राइट आंसर है चौदह। नेक्स्ट है, एक पति और पत्नी की औसत आयु सात वर्ष पहले सत्ताईस वर्ष थी जब उनका विवाह हुआ था। अब पति पत्नी और उनके पुत्र की औसत आयु चौबीस वर्ष है। अभी पुत्र की आयु क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर और आंसर भी आपका फोर ही है। लुप्त संख्या x निकालिए। यहाँ पर आपको एक मान दिया गया है जिसमें एक संख्या नहीं है तो आपको वो संख्या निकालनी है। तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड यानी आठ। नेक्स्ट है, एक 300 मीटर लंबी रेलगाड़ी 0.4 मिनट में एक खंभे को पार करती है। 450 मीटर लंबे पुल को पार करने के लिए यह मिनट में कितना समय लेगी? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन थर्ड, एक मिनट पर एक। ठीक है, तो आपका इसमें थर्ड ऑप्शन राइट है, यानी कि एक मिनट यह टाइम लेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपको श्रेणी दी गई है पाँच, दस, पंद्रह, बीस। ठीक है, इस श्रेणी में पंद्रहवा पद ज्ञात करें, तो इसका राइट आंसर होगा पिछहत्तर। नेक्स्ट है, कुणाल और गणेश की वर्तमान आयु के बीच का अनुपात क्रमशः तीन अनुपात पाँच है। यदि अब से चार वर्ष के बाद कुणाल गणेश से बारह वर्ष छोटा होगा तो कुणाल की वर्तमान आयु क्या होगी? ऑप्शन ए आपका राइट है अठारह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक संख्या को जब तीन सौ इकसठ से विभाजित किया जाता है तो शेषफल सैंतालीस प्राप्त होता है। यदि उसी संख्या को उन्नीस से विभाजित किया जाए तो प्राप्त शेषफल होगा। राइट आंसर है आपका नौ। सामान्य त्रिज्या और ऊंचाई वाले एक शंकु और एक बेतन, बेलन के आयतनों के बीच का अनुपात खालिस्तान होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड एक अनुपात तीन।
नेक्स्ट है आपका सरल कीजिए, आपको एक डिजिट दी हुई है, संख्या यहाँ पर दी हुई है, तो आपको ये सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है एक बटे तीन। तो मैंने आपको राइट आंसर बता दी हूँ, आपको सॉल्व करना है। निम्न में से कौन सी एक संख्या तीन से विभाज्य है? तो इसका है ऑप्शन फोर, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जिन वर्णों का उच्चारण नाक तथा मुख से होता है वो खालिस्तान कहलाते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सेकंड है अनुनासिक। नेक्स्ट है, रा से पूर्व यदि स्वर सहित व्यंजन है तो रा का प्रयोग कैसे किया जाता है? ऑप्शन सेकंड आपका राइट है प्राचीन। बर्तनी की त्रुटियों से अर्थ में खालिस्तान आ जाता है, तो इसमें सेकंड ऑप्शन है आपका अंतर। नेक्स्ट है, कैसा चांद खालिस्तान सुंदर चेहरा है, इस वाक्य में उचित निपात का चयन करें। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए सा। नेक्स्ट है, बाण का पर्यायवाची निम्न में से कौन सा है? तो आपका राइट आंसर है सेकंड तीर। नेक्स्ट है, किसकी चार भुजाएं हों के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड चतुर्भुज। लौट कर आया हुआ के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर सेकंड है आपका प्रत्यागत। देवर्षि का संधि विच्छेद निम्न में से कौन सा है? तो आपका ऑप्शन थर्ड है देव प्लस ऋषि। नेक्स्ट है, रक्षक का विलोम शब्द निम्न में से कौन सा है? तो ऑप्शन फोर भक्षक। ती प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो ऑप्शन सेकंड शक्ति। देवासुर शब्द में निम्न में से कौन सा समास है? तो ऑप्शन फर्स्ट द्वंद्व समास। सिर से पैर तक मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है आदि से अंत तक। नेक्स्ट है, शासन का शुद्ध रूप निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका है शासन, यानी कि सेकंड नंबर का, ठीक है। नेक्स्ट है, हम मानव को मुक्त करेंगे, यही विधान हमारा है, भारतवर्ष हमारा है, यह हिंदुस्तान हमारा है। इन पंक्तियों में निम्न में से कौन सा रस है? तो इसमें ऑप्शन थर्ड वीर रस। सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने लाग गाता, मनहु नील मणि शैल पर आपत परयो प्रभाता। इनमें निम्न में कौन सा अलंकार है? सही विकल्प चुनिए। तो इसमें ऑप्शन फोर आपका सही है और उत्प्रेक्षा अलंकार। नेक्स्ट है, वद उपसर्ग किस भाषा का है? तो ऑप्शन फोर उर्दू फारसी। नीचे दी गई पंक्तियों में कौन सा अलंकार है?
मेखलाकार पर्वत अपार, अपने सहस्त्र दुर्ग सुमन फाड़ा, अवलोक रहा था बार बार, नीचे जल में निज महाकार। इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर रूपक अलंकार। स्थायी भाव के साथ ही होते हैं। सेकंड संचारी भाव। अधखिला में प्रयुक्त उपसर्ग बताइए। ऑप्शन ए अध। नेक्स्ट है हमारा गांव हमारा राज निम्नलिखित से संबंधित प्रकाशन है। तो ऑप्शन है आपका ए मध्य प्रदेश में जनजातीय स्वराज्य कानून। सेकंड है ग्राम सभा की बैठकों का संयोजन कौन करता है? तो इसका राइट आंसर है ग्राम पंचायत का सचिव। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कौन मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका राइट आंसर है खरगोन। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश ग्रामीण आजीविका परियोजना निम्न को प्रोत्साहित करता है। तो स्वरोजगार एवं सूक्ष्म उद्योग इसका राइट आंसर है, जो कि है ऑप्शन फोर। देश में निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा 2016 में प्याज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर महाराष्ट्र। नेक्स्ट है 2016 से 17 और सोलह सत्रह से 2018-19 तक तीन वर्ष का अवधि के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में घरों की लक्ष्य संख्या क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर एक करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है इस अवधि के लिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना कार्यान्वित की जा रही है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड 2015-16 टू 2019-20, ठीक है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है भारत में 2014-15 की तुलना में निम्नलिखित में से कौन सी फसल 2015-16 में अधिक उत्पादन दर्ज की गई थी? तो इसका राइट आंसर इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इसमें जो ऑप्शन थे वो थे मोटा अनाज, दालें, तिलहन। तो इनमें फसलें जो है वो तीनों दी थी, तो इसका राइट आंसर जो था इनमें से कोई नहीं, यानी कि कोई भी ऐसी फसल इनमें से नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था 2003 में फसल बीमा योजनाओं के कार्यान्वयन और प्रशासन के लिए निम्नलिखित में से किसे स्थापित किया और कारोबार शुरू किया? तो इसका राइट आंसर है आपका option four agriculture association company of India limited limited. Next question है कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा की गई कृषि जनगणना 2010-11 के अनुसार निवल सिंचाई क्षेत्र खालिस्तान मिलियन हेक्टेयर था। तो इसका राइट आंसर है चौसठ पॉइंट पाँच सात, यानी कि राइट आंसर आपका है ऑप्शन सेकंड। मध्य प्रदेश पशु नियंत्रण अधिनियम खालिस्तान में अधिनियमित किया गया था। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ छिहत्तर।
समन्वित बाल विकास योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फोर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर। आई ए बाई किस मूलभूत आवश्यकता को पूर्ण करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, गृह, गृह यानी घर। मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस जिले में उर्वरक सॉरी उर्वरक परीक्षण प्रयोगशाला नहीं है? तो इसका राइट आंसर है भिंड, भिंड में नहीं है, ठीक है। मध्य प्रदेश ग्रामीण आजीविका कार्यक्रम को निम्नलिखित जिलों में से किसमें एक गहन दृष्टिकोण के साथ कार्यान्वित किया गया? तो इसका राइट आंसर है बड़वानी, ऑप्शन फोर। निम्नलिखित है सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सबसे अच्छा गुणवत्ता वाला गेहूं कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है Sarwati, option third. Next question है, निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय कामधेनु पशु प्रजनन केंद्र की स्थापना की जा रही है? तो इसका राइट आंसर है option third, Madhya Pradesh. Next है रा, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस खालिस्तान को मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 24 अप्रैल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी रवन मिशन खालिस्तान में शुरू किया गया था। तो इसका राइट आंसर है 2016, ऑप्शन सेकंड। निम्नलिखित में से कौन सी बीमा कंपनी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत पॉलिसी जारी करती है? तो इसका राइट आंसर है इफ्को टोक्यो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, फेसबुक क्या है? तो इसका राइट आंसर है सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट। नेक्स्ट है, वेब ब्राउजर कुकीज क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, यह एक छोटी फाइल है जिसमें यूजर ब्राउजिंग डाटा है। नेक्स्ट है, वीडियो फाइलें खालिस्तान फॉर्मेट में उपलब्ध हैं। तो इसका राइट आंसर है option A, A V I. Next question है, एम एस एक्सेल में वर्कशीट में सभी रो और कॉलम को सिलेक्ट करने के लिए खालिस्तान कुंजी दबाएं। तो इसका ऑप्शन राइट है आपका option A, control plus A. Next question है आपके सामने, एक एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट या स्थितियों का नाम निरूपण खालिस्तान कहलाता है। तो इसका राइट आंसर है आपको option second, bookmark. Next question है, आउटलुक में नीचे दी गई इमेज में किस प्रकार की मेल पाए जाते हैं? जो आपको इमेज दी गई है इस इमेज में किस प्रकार के मेल पाए जाते हैं आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, आपके द्वारा भेजे गए मेल।
वेबसाइट एड्रेस, जो आपको वेबसाइट का एड्रेस मिलता है वो आप देख पा रहे होंगे, यहाँ लिखा हुआ है। तो इसमें कॉम का अर्थ किसके लिए होता है, तो आप देख पा रहे हो जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है, लास्ट में आपको कॉम दिख रहा होगा, तो W W dot Google dot com, ठीक है। तो कॉम जो लिखा हुआ है ये इसका जो अर्थ है वो किसके लिए है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड कॉमर्शियल यानी वाणिज्यिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से क्या सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का भाग है, तो इसका राइट आंसर है option A arithmetic and logic unit. Next question आपके सामने है, एम एस वर्ड 2007 में कैरेक्टर्स के फॉर्मेट कॉपी करने के लिए किस आइकॉन का प्रयोग सॉरी उपयोग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर है आपका option A format painter. Next question है एम एस सॉरी हाँ ठीक है, एम एस वर्ड में रेडो के लिए किस आइकॉन का उपयोग किया जाता है, तो इसमें आपके लिए आइकॉन दिख रहे हैं, आपको आइकॉन बताना है, तो इसका ऑप्शन ए राइट है। एम एस वर्ड 2007 डॉक्यूमेंट में हेल्प विंडो खोलने के लिए खालिस्तान कुंजी दबाई जाती है, तो इसका राइट आंसर है एफ वन यानी कि ऑप्शन ए। विषम ज्ञात कीजिए, तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन फोर लाइनेक्स। नेक्स्ट है एम एस वर्ड 2007 में मार्जिन तथा पैराग्राफ के आरंभ के मध्य छूटा हुआ अंतराल खालिस्तान कहलाता है, तो इसका ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट है कंप्यूटर माउस किस प्रकार का तंत्र या डिवाइस है, तो इसका राइट आंसर है इनपुट ऑप्शन थर्ड। एक खालिस्तान संसाधन और डेटा को साझा करने करने के लिए कई कंप्यूटर से जुड़ा हुआ है, तो इसका राइट आंसर है option second network. Next question है कंप्यूटर एक खालिस्तान है, तो इसका राइट आंसर है option second electronic device. Next question है एम एस एक्सेल में सेल कनेक्ट को एडिट करने के निम्न में से कौन सी सही विधि नहीं है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एम एस एक्सेल में एक रो और एक कॉलम के प्रतिच्छेदन को खालिस्तान कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। जीबी का विस्तृत रूप क्या है, तो इसका राइट आंसर है option second gigabyte. Next question है एम एस एक्सेल 2007 में सेल में लंबे टेक्स्ट को अब अनेक लाइन में विभाजित किया जाता किया जा सकता है, आप ऐसा खालिस्तान के माध्यम से कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट होम टैब में रैप टेक्स्ट पर क्लिक करके।
तो फ्रेंड्स इस तरह से आपके 100 क्वेश्चन कंप्लीट हुए, यानी आपके 100 क्वेश्चन यहाँ पर पास्ट ईयर पेपर में जो है वो पूछे गए थे। तो आई होप आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे होंगे और क्वेश्चन के आंसर भी आपको यहाँ पर देखने को मिल गए हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद सेकंड ये है कि जब आप इस पेपर को देखेंगे तो आप देख पा रहे होंगे कि बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्वेश्चन का जो लेवल है बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। अगर आप थोड़ी ही मेहनत करते हैं, थोड़ी तैयारी करते हैं तो आपका सिलेक्शन भी हो सकता है। तो बहुत सिंपली क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपने यहाँ पर क्वेश्चन का लेवल देखा, क्वेश्चन देखे और आपने टॉपिक देखे, किन टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, अपने सब्जेक्ट देखे, तो बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लास्ट ईयर का जो है वो पटवारी का नेक्स्ट पेपर सॉल्व ज़रूर करेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, आप किस की तैयारी कर रहे हैं आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और इसके साथ साथ हम कोशिश कर रहे हैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट देने की। करंट अफेयर हमने सीरीज स्टार्ट कर दी है, तो आपने अगर वीडियो नहीं देखी तो जाकर देखें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम अगला पेपर सॉल्व करेंगे और करंट के जीके के क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिलते रहेंगे। तो बने रहें चैनल पर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।